हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा दस की हिंदी की जितने भी इम्पोर्टेंट सवाल हैं वही सब सवाल आज आप सभी को हल कराएंगे। आज के वीडियो में आप सभी को संपूर्ण व्याकरण पढ़ाने वाले हैं, जिसमें आप सभी के जितने भी इम्पोर्टेंट व्याकरण से संबंधित बोर्ड के एग्जाम में पेपर आता है वही सब प्रश्न आज आप सभी को हल कराएंगे। फ्रेंड्स, आज आप सभी को 22 प्रश्न ऐसे कराएंगे, यही प्रश्न बोर्ड के एग्जाम में छपता है। आप सभी को पता है कि 2024 में होने वाला जो बोर्ड का एग्ज़ाम है, पहला पेपर आपका 22 फरवरी को हिंदी का होगा। ठीक है, इतने प्रश्नों को आप देख लेते हैं तो आप बोर्ड के एग्ज़ाम में जो व्याकरण से संबंधित आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में प्रश्न आते हैं वो सभी यहाँ पे क्लियर हो जाएगा आपका। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, देखिए यहाँ पे आपका पहला नंबर का सवाल है कि हास्य रस का अस्थाई भाव होता है। ठीक है, ये आपके बोर्ड के एग्जाम में बहुत पूछता है। ठीक है, देखिए यहाँ पे ऑप्शन देखिएगा, रति, हास, निर्वेद, विस्मय। ठीक है, यहाँ पे दो शब्द आपको बता रहे हैं, एक हास्य रस बता रहे हैं, हास्य रस, ठीक है, और एक करुण रस। यही बोर्ड के एग्जाम में रिपीट होता है ना, करुण रस। देखिए हास्य रस का जो अस्थाई भाव भाव होता है हास होता है। ठीक है, इसके साथ में करुण रस के याद रखिए तो क्या होता है, करुण रस का शोक होता है। दो शब्द को याद रखिए, हास्य रस और करुण रस। यहाँ पे आपसे प्रश्न पूछा है कि हास्य रस का अस्थाई भाव, हास्य रस का अस्थाई भाव क्या होगा, बी ऑप्शन सही होगा। इसके अलावा आप याद करुण रस को जरूर साथ में याद रखिए, करुण रस का क्या होता है, अस्थाई भाव शोक होता है। ठीक है, अगला नंबर देखिए, दूसरा नंबर का। अब देखिए यहाँ पे इस प्रकार भी प्रश्न व्याकरण से संबंधित पेपर में पूछता है कि हे खग मृग हे मधुकर श्रेणी, तुम देखी सीता मृग नयनी में कौन सा रस है। देखिए जब आप वाक्य को पढ़ेंगे तो आपको वाक्य से पढ़ने से ही आपको स्पष्ट हो जाएगा उसमें कौन सा रस है। आपको दो ही रस पूछता है, एक हास्य रस और करुण रस ही बोर्ड के एग्जाम में आपसे पूछेगा। ठीक है, देखिए पढ़ेंगे, हे खग मृग हे मधुकर श्रेणी, तुम देखी सीता मृग नयनी। ठीक है, ऑप्शन है हास होगा, करुण होगा, वीर होगा, श्रृंगार होगा। देखिए जब इस वाक्य को पढ़ रहे हैं तो इससे आपको वाक्य में महसूस हो रहा होगा कि यहाँ पे क्या हो रहा है कि दुख दुख व्यक्त किया जा रहा है ना, यानी शोक व्यक्त किया जा रहा है। तो शोक के लिए अभी क्या बताएं, आपका बी वाला ऑप्शन करुण रस होगा। कौन सा होगा, करुण रस। यही दोनों रस में से ऑप्शन आपका होगा। ठीक है, अगला देखिए आपका तीसरा नंबर का सवाल क्या है कि पीपर पात सरिस मंडोला में कौन सा अलंकार है। ठीक है, ऑप्शन है उपमा होगा, रूपक होगा, उत्प्रेक्षा होगा, श्लेष होगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए आपका पीपर पात सरिस मंडोला, ठीक है, इसकी पीपर जो पात है उसका क्या है कि मन जैसे डोलता है उससे तुलना किया गया है। ठीक है, यहाँ पे कौन सा अलंकार होगा, उपमा अलंकार होगा। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा। देखिए यहाँ पे एक अलंकार को आप याद रखिएगा, यहाँ पे जब वाक्य में मनो, मनो, जनु, जानो शब्द यदि इस वाक्य में रहता तो ये आपका कौन सा होता, ये आपका उत्प्रेक्षा होता, ठीक है। देखिए अगला नंबर का सवाल देखिए यहाँ पे क्या है आपका चौथा नंबर का। देखिए मनहु मानो जनु जानो आदि शब्द किस अलंकार में प्रयुक्त होता है, ठीक है। देखिए अभी आपको बताएं कि मनहु आ जाए, मानो आए, जनु जानो आदि शब्द यदि किसी वाक्य में आता है तो वो आपका होता है उत्प्रेक्षा अलंकार, ठीक है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा, ठीक है। अगला नंबर चौथा नंबर का सवाल देखिए यहाँ पे, ठीक है। रोला में कितने चरण होते हैं, ठीक है। आपसे पेपर में देखिए दो पूछता है चरण, कौन सा, एक पूछता है सोरठा, सोरठा एक पूछता है और एक पूछता है रोला। ये बहुत बोर्ड के एग्जाम में रिपीट होता है। देखिए सोरठा में चरण की संख्या टोटल चार होता है और रोला में भी चरण की संख्या चार। तो सोरठा और रोला कोई प्रश्न पूछे उसके चरण की संख्या कितना होता है, टोटल चार होता है। इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही हो जाएगा, ठीक है। अगला छठवां नंबर का देखिए आप कि सोरठा के प्रथम तृतीय चरण में कितनी कितनी मात्राएं होती है, यानी कि प्रथम, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, प्रथम चरण पूछा है और तृतीय चरण पूछा है, उसमें पूछ रहा है कितनी मात्राएं होती है। ऑप्शन है ग्यारह ग्यारह होगा, इसके अलावा तेरह तेरह होगा, सोलह सोलह, चौबीस चौबीस, ठीक है। देखिए प्रथम चरण और तृतीय चरण, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा सोरठा के जब प्रथम, देखिए प्रथम और तीसरा, तीसरा चरण पूछता है तो उसमें ग्यारह ग्यारह मात्रा है, कितना कितना मात्रा होता है, ग्यारह ग्यारह। इसके अलावा आपसे पूछता है पेपर में कि दूसरा चरण हुआ और तीस चौथा नंबर का चरण हुआ, तो दूसरा और चौथा में कितने कितने होते हैं, तो तेरह तेरह होता है ना, इसको याद रखिएगा। तो प्रथम चरण और तीसरे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं, जबकि दूसरा और चौथा चरण में कितना कितना तेरह तेरह होता है। तो यहाँ पे प्रथम और तृतीय में पूछा है तो कौन सा होगा, ए वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा, ठीक है। अगला देखिए ऑप्शन, सोरठा में कितने चरण होते हैं, यहाँ पे सोरठा में कितने चरण होते हैं पूछा है ना आपसे कि सोरठा में कितने चरण होते हैं, तो अभी आपको बताया कि चार चरण होते हैं, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। अब यहाँ पे आठवां नंबर का देखिए, अपमान शब्द में कौन सा उपसर्ग लगा है, यहाँ पे अपमान, देखिए उपसर्ग का मतलब क्या होता है, कोई भी शब्द होता है ना, देखिए कोई भी शब्द होता है उस शब्द के प्रारंभ में कोई दूसरा शब्द जुड़ता है या कोई अक्षर जुड़ता है, ठीक है। यदि जो अक्षर जुड़े या जो शब्द जुड़े वही उसका क्या कहलाता है, उपसर्ग। उपसर्ग का मतलब होता है किसी शब्द के प्रारंभ में जुड़ता है ना। यहाँ अपमान में देखेंगे अप प्लस मान हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या जुड़ा है आपका, अप जुड़ा है ना, तो यहाँ पे उपसर्ग क्या होगा, अप। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन आपका ए वाला क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए नौ नंबर का सवाल क्या है आपका, अधिग्रहण शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है, ठीक है। उपसर्ग अभी बताएं कि कोई भी शब्द दिया रहता है उसके स्टार्टिंग में जो शब्द जुड़ा होता है, देखिए इसका स्टार्टिंग में देखें तो अधि प्लस ग्रहण हो जाएगा, अधिग्रहण में क्या होगा, अधि प्लस ग्रहण, तो इसमें क्या जुड़ा है आपका, अधि जुड़ा है ना, तो इसका क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए आपका दसवां नंबर का सवाल क्या है, अब समास से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट सवाल हैं तिरंगा में कौन सा समास है? यहाँ पे तिरंगा में कौन सा समास है? देखिए यहाँ पे तिरंगा का मतलब होता है तीन रंग, यानी कि देखिए द्यू एक होता है द्वंद्व समास। द्वंद्व समास का पहचान है कि दो शब्द, जैसे लाभ, अभी बता रहे हैं दोनों, लाभ और हानि, हानि, ठीक है। इस प्रकार से बीच में हलंत वाला इस प्रकार से चिन्ह होता है ना, तो वो द्विगु समास के अंतर्गत आता है। और द्वंद्व समास के अंतर्गत द्विगु समास का ट्रिक जानते रहिए। देखिए द्विगु समास में क्या होता है, पहला जो होता है ना, पहला शब्द जो जुड़ा होगा, पहला शब्द जो स्टार्टिंग में रहेगा वो क्या रहता है, संख्या को दिखाता है। किसको दिखाता है? संख्या को। यदि पहला शब्द संख्या रहता है तो द्विगु समास के अंतर्गत आता, आता है। जैसे यहाँ पे देखिए तिरंगा, तीन रंगों का समूह, यानी तिरंगा मतलब क्या होगा, तीन रंग, यानी तिरंगा से हो जाएगा तीन रंग। यहाँ पे कौन सा समास होगा, देखिए तीन से आ रहा है ना, यहाँ पे कौन सा समास होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से जैसे ही आपको ट्रिक बता रहे हैं, इस ट्रिक को आप जानते रहिए, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए ग्यारहवां नंबर का सवाल क्या है, हर्ष विषाद में समास है। देखिए हलंत आ गया, इस तरह आ गया ना, ये पाई रहेगा तो इसे क्या बोलेंगे, इसमें कौन सा समास होगा, हर्ष और विषाद में, तो इसमें हो जाएगा द्वंद्व समास। अभी समझाए कौन सा समास होगा, ये द्वंद्व समास आपका होता है। अगला देखिए सुख दुख में समास है। देखिए यहाँ पे फिर आ गया तो कौन सा समास होगा, सुख दुख में द्वंद्व समास होगा। देखिए आपको पूरा नियम जानने की जरूरत नहीं, बस ये ट्रिक जानते रहेंगे तो तुरंत आप द्वंद्व समास लगा लेंगे, ठीक है। अब अगला नंबर का देखिए, देखिए यहाँ पे पीताम्बर में कौन सा समास है, यहाँ पीताम्बर है ना, यहाँ पे देखिए द्वंद्व समास में आप हलंत बताएं आपको, बहुव्रीहि समास में आप किसी भगवान का नाम आ गया, भगवान से संबंधित, ठीक है, भगवान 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 का नाम रहेगा या उससे संबंधित आपको शब्द मिलेगा, ठीक है। तो वहाँ पे कौन सा समास होगा, बहुव्रीहि समास होता है। जैसे कि पीताम्बर है यानी पीला है अंबर जिसका, इसका समास विग्रह करेंगे तो क्या होगा, पीताम्बर का होगा पीला है अंबर जिसका, ये किसके अंतर्गत आ जाएगा, बहुव्रीहि समास के अंतर्गत। देखिए इस नाम से ही पता चला है किसी भगवान का नाम है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए चक्रपाणि, आपको पता है ना चक्रपाणि चक्र को धारण करने वाला कौन कौन है, चक्र को धारण करना विष्णु है ना, इसका समास कौन होगा, चक्रपाणि। देखिए इस नाम से ही पता चल रहा है, क्या पता चल रहा है कि किसी भगवान के संबंध में कहा गया है। ये कहा क्या हो जाएगा यहाँ पे, बहुव्रीहि समास होगा। कौन सा समास होगा, बहुव्रीहि। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। अगला देखिए लंब लंबोदर में समास है, तो लंबोदर का समास विग्रह करेंगे, लंब है उधर जिसके, जैसे लंबोदर का देखेंगे ना, तो लंब उधर जिसके अर्थात कौन होते हैं, गणेश। गणेश भगवान के देखे होंगे क्या होता है, जो लंबोदर है ना, हाथी के जो सूंड जैसा निकला तो वही है लंब है उधर जिसके ना, अर्थात गणेश। तो यहाँ भगवान का नाम है, तो यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, बहुव्रीहि समास। तो इस ट्रिक से आप पहचान कर सकते हैं ना कि कौन सा समास है। ट्रिक जो बताएं उसको जानते रहिए। यदि हलंत है तो आप द्वंद्व समास इस तरह रहेगा पाइप। इसके अलावा आपका संख्या स्टार्टिंग में संख्या आ जाए, जैसे चौराहा कह देगा, चौराहा, ठीक है। यहाँ देखिए चौ मतलब चार संख्या आ रहा है ना, तो कौन सा हो जाएगा, द्विगु समास हो जाएगा। और किसी भगवान भगवान का नाम आता है तो बहुव्रीहि समास के अंतर्गत आता है, ठीक है। इस तरह ट्रिक लगा के आप समझ सकते हैं। अगला देखिए सोलहवां नंबर का, खीर का तत्सम, तत्सम का मतलब होता है शुद्ध रूप, तत्सम का मतलब होता है शुद्ध रूप। तो खीर का तत्सम क्या होगा? छीर, ये छीर होगा या छीर ये वाला होगा, या छीर होगा या खीर होगा। तो इसे याद रखिए, पेपर में आ चुका है। खीर का तत्सम होता है छीर, छीर होता है ना। इसका सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो सोलहवां का आपका सही हुआ बी वाला। अब देखिए यहाँ पे सूरज का तत्सम, तो तत्सम मतलब शुद्ध रूप। तो देखिए सूरज को कैसे लिखते हैं आप? इस तरह लिखते हैं, सूर्य लिखते हैं ना, क्या लिखते हैं? इसका शुद्ध रूप ऐसे लिखा जाता है ना सूर्य। सूरज इस प्रकार से तो लिखा नहीं जाता है। ये जो सूरज लिखा है ये तद्भव है आपका। यहाँ पे तत्सम पूछा शुद्ध रूप, इसको सूरज को इस प्रकार से लिखते हैं सूर्य। यहाँ पे ऑप्शन में देखिए कौन सा सही होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, जिस प्रकार से बता रहे हैं बस इसी प्रकार से आप क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर लेंगे ठीक से ना, तो आप कभी भी आपसे दिमाग से वो प्रश्न नहीं उतरेगा। आप बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आप सत्य का सत्य लगा के आएंगे ना, गलती आपसे होगा ही नहीं। ठीक है, जैसे बता रहे इसी तरह सिर्फ प्रैक्टिस कर लीजिए आप क्वेश्चनों का। अब देखिए पत्थर का तत्सम रूप, पत्थर का क्या होता है? तत्सम रूप आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे पत्थर लिखा है, इसका तत्सम रूप आपका क्या होगा, तो इसको याद रखिएगा। इसका शुद्ध रूप पत्थर का होता है प्रस्तर होता है। क्या होता है? प्रस्तर। तो इसका याद रखना पड़ेगा आपको। इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही होगा। पत्थर का क्या होगा? प्रस्तर होगा। कपड़ा का तत्सम क्या होता है? अब तत्सम देखिए, कपड़ा का याद रखिएगा, कपड़ा का तत्सम क्या होता है? करपट होता है। ठीक है, करपट। देखिए फ्रेंड्स, जितने भी प्रश्न आपको करा रहे हैं ये बोर्ड के एग्जाम में कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है, वही प्रश्न आपको बार बार करा रहे हैं। ठीक है, कपड़ा का तत्सम क्या होगा? कपड़ा का हो जाएगा करपट। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला बीसवां नंबर का सवाल देखिए आप, मछली का पर्यायवाची है। देखिए 2023 के पेपर में आ चुका है कि मछली का पर्यायवाची आपसे बोर्ड के एग्जाम में पूछा था। मछली का पर्यायवाची क्या होता है? द्विज होगा, मीन होगा, रसना होगा या मूड होगा। तो मछली का पर्यायवाची आप याद रखिएगा, मछली का क्या होता है? मीन होता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे गंगा का पर्यायवाची पूछा है ना, गंगा का पर्यायवाची क्या होता है? सूर सरिता, सरिता, नदी, कोई नहीं। देखिए गंगा का क्या होता है? गंगा का पर्यायवाची जो होता है सूर सरिता होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही होगा। गंगा का पर्यायवाची क्या होगा? गंगा का सूर सरिता होता है। क्या होता है? सूर सरिता। ठीक है, अगला देखिए बाईसवां नंबर का, अभ्यागत में उपसर्ग है। अभी फिर उपसर्ग बताया है, किसी भी शब्द के प्रारंभ में जो शब्द जुड़ा होता है वही क्या करता है? उपसर्ग कहलाता है। अभ्यागत का देखेंगे तो अभिगत, इसका संधि विच्छेद करेंगे तो क्या होगा? अभिधन आगत होगा। क्या होगा? अभिधन आगत। ठीक है, यहाँ पे स्टार्टिंग क्या जुड़ा है आपका? अभी जुड़ा है। क्या जुड़ा है? अभी जुड़ा है ना। स्टार्टिंग में आपका क्या जुड़ा है? अभी। यहाँ पे इसका उपसर्ग क्या हो जाएगा? अभी हो जाएगा। इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, जितने भी प्रश्न आपको बताए हैं, जिस ट्रिक से बताएं उस ट्रिक से यदि आप बहुविकल्पी प्रश्न करते रहते हैं तो आपका बोर्ड के एग्जाम में एक भी प्रश्न गलती नहीं होगा, ठीक है। तो आप इन प्रश्नों को अच्छी तरह से हल करते रहिए और इस पर कुछ कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लीजिए, आप बोर्ड के एग्जाम में एक भी सवाल गलती नहीं करेंगे, ठीक है। फ्रेंड्स, इसी प्रकार से प्रत्येक सब्जेक्ट का आपको टिक के माध्यम से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराते रहते हैं, उन वीडियो को आप देखा कीजिए, उसका प्रैक्टिस जरूर किया कीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।